तो वो कह रहे थे उनको देवदूद दिखाई पड़े और वहां एक सुरंग जा रही है अगर आपके पास एक खास मात्रा में महारत हासिल है तो आप बड़े आराम से कूच सकते हैं और वापस आ सकते हैं आप इस शरीर को थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आप बहुत धेर सारी चीजों को महसूस कर सकते हैं बिलकुल यहीं जब हम कहते हैं मृत्यू तो एक लेवल पर मृत्यू की परिभाशा ये है कि आपने शरीर खो दिया है यही तो मृत्यू का मतलब है तो मेरा मतलब आईए दूसरे क्षित्रों में नहीं जाते हैं इससे आप बड़े चक्कर में पढ़ जाएंगे अब मृत्यू के निकट के अनुभाव की बात है तो देखे जिस चीज को ध्यान कहा जाता है हमारे पास एक विशेश प्रकार का ध्यान है जिसे शूनि कहा जाता है जिसका मतलब शूनि का शाब्दे का अनुवाद खाली पन है यह सही अनुवाद नहीं है लेकिन कोई सटी कंग्रेजी शब नहीं है तो खाली पन है या कुछ ना होना है तो अगर आप शूनि ध्यान में बैठ कर जम जाएं तो ये मृत्यू के निकट नहीं है असल में मृत्यू ही है लेकिन सचेतन मृत्यू है आप देखे अगर आपके पास मान लिजे कि आप साइकल चला रहे हैं आप एक नए नए साइकल सवार हैं जिसके पास थोड़ा ही संतुलन है तो आप इस तरह से जाएंगे कोई दूसरा बच्चा है जो सवारी कर रहा है वो अपने हाथों को खाली छोड़का सीटी बजाएगा और यहां देखेगा वहां देखेगा सवारी करेगा और तरह की चीज़ें करेगा हैंडल पर खड़ा होगा और घूमेगा कूदेगा सब करेगा क्यों? ये एक तरह की महारत है एक खास संत्रलन और महारत है तब आप साइकल से कूट सकते हैं और फिर से वापस आ सकते हैं ये सब कुछ कर सकते हैं इसी तरह आपने शरीर के साथ भी अगर आपके पास एक खास मातरा में कुशलता है तो आप आसानी से कूच सकते हैं और वापस आ सकते हैं अब ये गलती किसी दवा की वज़े से हो रही है या कई लोगों के साथ 60-70 के दशक के दौरान जब LSD का समय था बहुत सारे लोग थे जो इसके बारे में बात कर रहे थे सर आपकी बारी है वो आपका समय था कह तो सकते हैं तो बहुत सारे लोग थे जो इस बारे में बात कर रहे थे और ये वाकई में उनके साथ हुआ था ऐसा नहीं कि वो चीजों की कलपना कर रहे थे ये वास्तों में उनके साथ हुआ था लेकिन ये इसलेवे था क्योंकि ये दिमाग का भ्रहम था कोई नहीं जानता था कि वो ये था या वो था ये पका करने का कोई तरीका नहीं था कि ये वास्ता में उनके साथ हुआ था या नहीं लेकिन मैं उस समय के कई लोगों से मिल चुका हूँ जिन्होंने वास्ता में उन चीजों का अनुभाव किया था, जिसे उनका जीवन कई माइनों में बदल गया था. एक अजीब तरीके से, लेकिन अचानक उनके बारे में सब कुछ बदल गया, सिर्फ इसलिए कि कहीं न कहीं उन्हें आभास हो गया था कि शरीर को थोड़ा आगे पीछे किया जा सकता है. अगर आप चाहें तो, ये स्थाई चीज नहीं होती. बस उस थोड़ी सी जागरुपता ने उनके जीवन को देखने के तरीके, उनके व्यवहार और जीवन में करने की चीजों को बदल दिया. तो ये मृत्यू के निकट की बात है, तो मैंने वास्तों में ऐसा कुछ पढ़ा नहीं है. लेकिन कुछ लोगों ने मुझे बताया है. कुछ लोग प्रिये किताबे हैं, जिनमें उनका कहना है, उनको देवदूद दिखे हैं, और वहाँ एक सुरंग जा रही है. देखिए एक बात है जो आपको समझनी चाहिए, जब कोई सर्जरी करवाने जा रहा होता है. तो डॉक्टर्स आश्वस्थ हो सकते हैं. मरीज को हमेशा डर लगता है कहीं वो मरना जाए. हलो? डॉक्टर आश्वस्थ हो सकते हैं. उनको केस पता है, उनने पता है वो क्या कर रहे हैं. निन्यानबे प्रतिशत वो आश्वस्थ होते हैं कि वो क्या कर रहे हैं. लेकिन मरीज एक बार जब वो अपनी आँखें बंद कर लेता है गुम हो जाते हैं और फिर वो वापस आ जाते हैं। असल में वो सोचते हैं कि वो चले गये थे और वापस आ गये। और उन्होंने सीन को उपर से भी देख लिया था क्योंकि ऐसा हॉलिवूड की वज़े से होता है। तो मानव मन अनभवों के अनेक आयामों को बनाने में सक्षम है। इसको मृत्यू के रूप में नहीं समझ लिया जाना चाहिए। ये जीवन है। सबसे पहली बात, खेर, मैं मृत्यू पर एक किताब ले कर आ रहा हूँ, अंदर की बात। मैं इसको साड़े छे साल से लिख रहा हूँ, ये अभी तक पूरा नहीं हुआ है। अभीद है अगले साल या उसके बात में इसे ले कर आऊंगा। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि वास्तों में मृत्यू जैसी कोई चीज नहीं है। ये केवल जीवन, जीवन और जीवन है। इसका एक आयाम से दूसरे आयाम में, दूसरे आयाम से अगले आयाम में जाना है। तो अगर मैं एक आयाम को खो दूँ, तो ऐसा लगता है कि वो मर गया है। अभी ये एक medical fact है कि उनका कहना है कि लगभग 15 दिन में आप अपने मौझूदा शरीर का 7 किलो वजन खो देते हैं और कुछ नया उसकी जगा ले चुका होता है। हर 15 दिन में आपका वजन चाहे जो भी हो, आपको बस ये हिसाब लगाना है कि आप कितने पखवाले में पूरी तरह से जा चुके हैं। आपके शरीर में जो कुछ भी है वो लगातार खो रहा है और कुछ नहीं आ रहा है। लेकिन आप उसे मृत्यू के रूप में अनुभाव नहीं करते हैं। पूरी तरह से ये गलत समझ है। हाँ, आपके जीवन का हर पल अगर आपे चुक हैं, यदि आप स्थितियों और अपने जीवन के विचारों और भावनाओं में नहीं उल्जे हैं। तो बहुत-बहुत सी चीजे हैं जो आप यहीं अनुभाव कर सकते हैं। आप यहीं यहां बैठे-बैठे अपने जीवन को वहाँ से देख सकते हैं। ये मृत्यू के निकड कानुभाव नहीं है, ये जीवन है। लेकिन क्योंकि जैसा कि मैंने कहा, दुर्भागे से बहुत सारे लोगों के लिए इक शमताओं की कमी होना अच्छी तरह से काम करता है। ये अच्छी बात नहीं है। ऐसा हुआ। एक आदमी अपने एक घनिष्ट मित्र से 25 साल के अंतराल के बाद मिला, जिसे वो अच्छे तरीके से जानता था जब वो उनिवर्सिटी में साथ में थे। तो उसने उसे रात के खाने के लिए घर परामंत्रित किया। और एक भारतिये परिवार होने के नाते पत्नी सेवा कर रही थी और ये दो आदमी खाना खा रहे थे। और हर बार जब उसे अपनी पत्नी से कुछ चाहिए होता था, कुछ मांगना होता था, तो वो कहता, मेरी हनी, मेरी स्वीटी पाई, मेरी बू-बू-बू, मेरी कु-कु-कु, मेरी बुल-बुल और जो भी होता है, आप तमिल हैं, इसलिए मेरी थंगम, मेरी चु-चु और व इक दूसरी की शकल भी नहीं देख सकते. जिस तरह से तुम अपनी पत्णी पर जैसे प्यार बरसा रहे हो, वह वाकई शांदार है. वो बुला, तुम क्या बात कर रहे हो, उसने का तुमने उसे बुल-बुल कहा, तुमने थंगम बुलाया, तुमने उसे वो कहा, उसने का रे यार मैं उसका नाम साथ साल पहले ही भूल चुका हूँ क्षमताओं का नुकसान दुर्भाग्य से बहुत सारे लोगों के लिए बहुत अच्छा काम करता है क्योंकि वो अपने क्षमताओं से पीड़ित हो रहे हैं लाखों वर्षों के विकास के बाद जो सबसे बड़ी क्षमताएं हमारे पास आई हैं दुर्भागे से हम उनसे पीड़े थें क्योंकि हमने यूजर मैनुवल को नहीं पढ़ा है